हेलो एम्बाइबर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं Aashish Kushwah आप सभी का एम्बाइब में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कैसी चल रही है आप सबकी तैयारी? मैं उम्मीद करता हूं आपकी तैयारी बहुत अच्छी से चल रही होगी। आज की इस क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक एग्जाम की जिसको कंडक्ट कराता है यूपीएससी। जी हां, इस एग्जाम का नाम है CAPF, जिसके अंतर्गत जो व्यक्ति इस फॉर्म को फिल करते हैं वह बनते हैं असिस्टेंट कमांडेंट। तो आज के इस सेशन में हम ये देखेंगे कि CAPF एग्जाम में Science की क्या वेटेज है, Science को हमें किस तरीके से पढ़ना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि किस चैप्टर से Science के क्वेश्चंस ज्यादा आते हैं और किस चैप्टर से Science के क्वेश्चंस कम आते हैं, ये हम आज की क्लास में देखेंगे। इसको जानने की जरूरत इसलिए है क्योंकि अगर हम लोगों को यह पता चल जाता है कि पर्टिकुलर इस चैप्टर से Science के क्वेश्चंस ज्यादा आते हैं तो हम उन चैप्टर्स पर ज्यादा फोकस करेंगे और जिन चैप्टर्स से Science के क्वेश्चंस कम आते हैं उन पर हम लोग कम समय देंगे। लेकिन Science की वेटेज को समझने से पहले हम लोग CAPF एग्जामिनेशन के पैटर्न को समझेंगे, आखिर यह पैटर्न कैसे होता है। फिर मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि Science के क्वेश्चन की वेटेज क्या है और इसका जो बेस है, मैंने लास्ट पांच साल के यानी फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को जो है एनालिसिस किया है और समझा है कि आखिर किस चैप्टर से कितने क्वेश्चंस बन रहे हैं। तो आइए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं, Embibe Achieve Defence exam, ताकि हम आप लोगों को क्लास की पीडीएफ को प्रोवाइड कर सकें। इसके अलावा हमारा ये जो चैनल है ये CDS एंड CAPF को पूरी तरीके से डेडिकेटेड चैनल है, जिसपे हम आप लोगों को CDS एंड CAPF की तैयारी कराते हैं। हमारा जो शेड्यूल है यानी मेरा और अदर टीचर्स का सब्जेक्ट वाइज जो शेड्यूल है आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आप लोग हमारी क्लास में आ सकें और अपनी टाइम से पढ़ाई शुरू कर सकें। तो आप इस पूरे शेड्यूल को देख लीजिए, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। और हमारा एक एनडीए चैनल भी है, तो हमारी क्लास एनडीए पे भी चल रही है। अगर आप CDS CAPF के अलावा एनडीए की भी तैयारी करते हैं तो आप हमारे उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और अपनी एनडीए की तैयारी को सुनिश्चित करिए। तो ये पूरा टाइम टेबल है मेरा और अदर टीचर्स का उनके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, जिसे आप लोग देख सकते हैं और हमारी क्लास में समय से ज्वाइन करें। अब जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि Science की वेटेज को समझने से पहले हमारा ये जो एग्जाम है CAPF, हम इस एग्जाम को समझते हैं। इसके लिए मैंने पूरा डेटा आप लोगों को स्क्रीन पर दिया है, आप इसे देख सकते हैं। सबसे बेसिक सी बात यह है कि अगर हम बात करें तो इस एग्जाम को कौन कंडक्ट कराता है, तो इसको यूपीएससी कंडक्ट कराता है और CAPF मतलब सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस, ठीक है, जिसमें बीएसएफ हो गए, ठीक है, सीआईएसएफ हो गए, इसमें असिस्टेंट कमांडेंट लगते हैं। इसको कंडक्ट कराता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी यूपीएससी। और जो सिलेक्शन होता है ये थ्री राउंड्स में होता है। पहला जो होगा उसमें रिटन टेस्ट होता है, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, पेपर वन पेपर टू के बारे में। सेकंड राउंड जो होगा इसमें फिजिकल एबिलिटी टेस्ट और मेडिकल टेस्ट होता है। थर्ड राउंड जो होता है इसमें इंटरव्यू और पर्सनैलिटी टेस्ट होता है। अब हम बात करते हैं यहां पर अपने फर्स्ट राउंड की। तो यहां पर दो पेपर आते हैं, paper one and paper two. Paper one में जो क्वेश्चंस होते हैं वो 125 होते हैं, पेपर दो में जो क्वेश्चन होते हैं वो छह होते हैं, ठीक है। पेपर वन में जो हमारे 125 क्वेश्चंस होते हैं इसमें मैथ, इंग्लिश ये सब मौजूद होती है, जीएस मौजूद होती है। लेकिन पेपर सेकंड में जो है जनरल स्टडी हो गया, एसे हो गया, कॉम्प्रिहेंशंस आते हैं। पेपर वन जो होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इसमें आते हैं, जबकि पेपर सेकंड जो होता है ये डिस्क्रिप्टिव होता है, यानी इसमें लिखना होता है। पेपर वन का जो ड्यूरेशन होता है वो टू आवर्स होता है और पेपर टू का जो ड्यूरेशन होता है वो थ्री आवर्स होता है। मार्क्स की बात करें तो पेपर वन में ढाई सौ मार्क्स है, यानी हर एक क्वेश्चन जो है दो नंबर का हो गया, और पेपर टू जो है दो सौ नंबर का है। पेपर वन में नेगेटिव मार्किंग होती है वन थर्ड, लेकिन पेपर सेकंड में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। ये बात आप लोगों को समझ में आई। अब मैं आप लोगों को पेपर वन और पेपर सेकंड को और भी डिटेल में बताने वाला हूं। जैसा कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि ये जो पेपर सेकंड होता है इसको दो पार्ट में बांटा जाता है, ए और बी। तो ए जो होता है वो 80 नंबर का होता है, बी जो होता है वो 120 नंबर का होता है। इंटरव्यू जो होता है ये 150 नंबर का होता है, यानी 250, 200 और 150 इसे जोड़ दीजिए, आप लोगों को पता चलेगा कि हमारा एग्जाम जो है टोटल 600 मार्क्स का होता है, ठीक है। अब पेपर वन के एग्जाम पैटर्न की बात करें तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, इसके ड्यूरेशन टू आवर्स हैं, 125 क्वेश्चंस हैं, 250 मार्क्स हैं। दूसरा पेपर जो होगा वो डिस्क्रिप्टिव होगा, जिसमें छह क्वेश्चन आएंगे, जीएस से क्वेश्चन आएंगे, एसए एंड कॉम्प्रिहेंशन से क्वेश्चन आएंगे। ड्यूरेशन इसका थ्री आवर्स होगा और टोटल मार्क्स 200 होंगे। ये बात आप सभी लोगों को समझ में आई। तो ये था हमारा एग्जाम पैटर्न जो कि CAPF का है। अब एग्जाम पैटर्न आप लोगों को समझ में आ गया। अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूं Science के क्वेश्चंस की वेटेज। इसके लिए मैंने क्या किया, पिछले पांच साल के क्वेश्चंस को स्टडी किया, यानी 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, ठीक है। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं तो 2020 अगर हम बात करते हैं 2019, 2019 की अगर हम बात करते हैं तो 26 क्वेश्चन Science के आए हैं। अब आप सोचिए 125 में से 26 क्वेश्चन जो हैं वो Science से, यानी 125 में से अगर 26 क्वेश्चन Science के हैं तो आप ये सोच लीजिए लगभग 20% जो है आपके क्वेश्चन जो है Science से पूछे हैं। 2020 की बात करते हैं, 2020 की बात करते हैं तो Science के 28 क्वेश्चन आए। 2021, 2021 की बात करते हैं तो Science के 26 क्वेश्चन आए। 2022 की अगर हम बात करें तो 28 क्वेश्चन आए हैं और सन 2023 इस वाले साल की बात करें तो यहां पर 25 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हैं आउट ऑफ 125 में से। तो यानी Science की वेटेज बहुत ही ज्यादा है। अब हम ये समझेंगे कि किस चैप्टर से क्वेश्चंस ज्यादा आते हैं, हम उसको समझेंगे यहां पर।
तो यहां पर देखिए हमने एक टेबल लगाई है, आप इस टेबल को देख सकते हैं। तो ह्यूमन फिजियोलॉजी यानी शरीर क्रिया विज्ञान, तो ह्यूमन फिजियोलॉजी में क्या क्या आता है, जैसे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया, स्केलेटल सिस्टम हो गया, नर्वस सिस्टम हो गया, एक्सोक्राइन सिस्टम, एंडोक्राइन सिस्टम, इससे सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। यानी अगर हम पांच साल की बात करें तो लास्ट फाइव ईयर से अब तक थर्टीन क्वेश्चन जो हैं ह्यूमन फिजियोलॉजी से आ चुके हैं। प्लांट किंगडम, प्लांट किंगडम के अंतर्गत आप ये समझ लीजिए हम लोग प्लांट की क्लासिफिकेशन भी पढ़ते हैं और प्लांट की मॉर्फोलॉजी वगैरह भी पढ़ते हैं, जैसे प्लांट से रिलेटेड जो डिजीज होते हैं, प्लांट्स के जो हार्मोन्स होते हैं, प्लांट का रिप्रोडक्शन किस तरीके से होता है और प्लांट के जो आंतरिक पार्ट होते हैं उनको भी हम लोग यहाँ पर प्लांट किंगडम में ही पढ़ते हैं। तो प्लांट किंगडम से लास्ट फाइव ईयर में कितना क्वेश्चन आया है, प्लांट किंगडम से जो है फोर्टीन क्वेश्चन आया है। सेल एंड टिश्यू की बात करते हैं तो सेल एंड टिश्यू से नाइन क्वेश्चन आया है। तो ये था हमारा बायोलॉजी का पोर्शन। उसके बाद केमिकल रिएक्शन से हमारे इलेवन क्वेश्चन आए हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म जो कि हम फिजिक्स में पढ़ते हैं नाइन क्वेश्चन आए हैं। मेटल नॉन मेटल हम लोग केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, इससे दस क्वेश्चन आए हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो कि हम बायोलॉजी में पढ़ते हैं ह्यूमन डिजीज में, जो हम मानव रोग चैप्टर पढ़ते हैं उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, वॉर्म्स हो गए, फंगस हो गई, इनसे हमारे क्वेश्चन आए हैं नाइन। अगर हम फिजिक्स में बात करें मोशन और मैकेनिक्स से सेवन क्वेश्चन आए हैं। ऑप्टिक्स से देखिए कितने ज्यादा क्वेश्चन आए हैं, थर्टीन क्वेश्चन आए हैं। साउंड चैप्टर से ट्वेल्व क्वेश्चन आए हैं। Food and nutrition, food and nutrition को हम लोग केमिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, फूड एंड न्यूट्रिशन को हम लोग जो है बायोलॉजी में भी पढ़ते हैं। जैसे विटामिन हो गए, प्रोटीन हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, फैट हो गया, मिनरल्स हो गए, ये सब किस में आते हैं, फूड एंड न्यूट्रिशन में आते हैं। हाइड्रोकार्बन्स जैसे फ्यूल्स हो गए, कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, गैसेस हो गई, biogas, water gas, producer gas, ये सब किस में आते हैं, हाइड्रोकार्बन्स में आते हैं। तो इससे सेवन क्वेश्चन आए, सॉल्यूशन से एट क्वेश्चन आए और पीरियोडिक टेबल से दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हैं। तो आप लोगों ने देखा कि Science का वेटेज कितना है, लगभग बीस परसेंट आपका वेटेज जो है CAPF एग्जामिनेशन में पेपर फर्स्ट में Science का है। और जो इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं इनसे कितने क्वेश्चन आए हैं ये भी मैंने यहां पर मेंशन कर दिया है। तो इन चैप्टर्स को हम लोग ज्यादा फोकस करेंगे। तो एम्बाइबर्स ये थी डिटेल जिसमें मैंने आप लोगों को CAPF एग्जाम का पूरा आप लोगों को पैटर्न बताया है और Science में मैंने आप लोगों को वो चैप्टर्स बताए हैं जहां पर ज्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और इस डेटा का जो आधार है, ये जो मैंने आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन बताए हैं, इसका बेस है कि मैंने लास्ट पांच साल के यानी दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार तेईस तक के क्वेश्चंस को स्टडी किया, एनालिसिस किया और फिर मैंने आप लोगों को नंबर ऑफ क्वेश्चंस बताए।
और साथ के साथ हमारी CDS एंड CAPF का यूट्यूब चैनल है, अगर आप CAPF और CDS की तैयारी करते हैं तो आप उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप एनडीए की भी तैयारी करते हैं इसके साथ तो आप एनडीए के चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, उसका टाइम टेबल भी मैंने आप लोगों को बताया। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं, क्योंकि हमारे टेलीग्राम ग्रुप में हम आप लोगों को क्लास की पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं और क्लास स्टार्ट होने से पहले हम आप लोगों को क्लास की नोटिफिकेशन भी प्रोवाइड करते हैं, ताकि आप लोग हमारी क्लास में आराम से जुड़ सके। तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है डिफेंस अचीव, माफ कीजिएगा, Embibe Achieve Defence exam. अगर आप मान लीजिए बैंक की तैयारी करते हैं तो आप हमारे बैंक के टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं। आप एसएससी और रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे एसएससी और रेलवे के भी टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। इसके अलावा मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एम्बाइब एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लें, प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो वहां पर भी आप लोगों को लिंक मिलेगा। क्योंकि मैं आप लोगों को जो प्रैक्टिस क्लास कराता हूं, मैं या फिर जो अदर टीचर्स हैं अपने सब्जेक्ट की जो प्रैक्टिस कराते हैं वो एम्बाइब के एप्लीकेशन पर कराते हैं, तो आप वहां पर आएंगे तो वहां पर आप लोग प्रैक्टिस भी कर सकेंगे। इसके अलावा हमारी एक एप्लीकेशन है Embibe Lens. Embibe Lens application की खूबसूरती और खासियत यह है कि एम्बाइब लेंस एप्लीकेशन पे आप किसी भी कॉन्सेप्ट को थ्री डी एनिमेशन के माध्यम से पढ़ सकेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक कॉन्सेप्ट लेता हूं, छोटा सा कॉन्सेप्ट है लीवर। अब अगर आपको लीवर पढ़ना है तो आप एम्बाइब की एप्लीकेशन जब आपके फोन में होगी या लैपटॉप में होगी तो आप क्या करेंगे, आपको सिंपल अपनी बुक में लीवर को स्कैन कर लेना है या फिर आप टाइप भी कर सकते हैं। तो आप देखिएगा कि लीवर के रिगार्डिंग, ह्यूमन लीवर के रिगार्डिंग जितनी भी इंफॉर्मेशन है वह आप एनिमेटेड वीडियो के माध्यम से सीख सकेंगे। तो क्या हुआ, इससे आप लोगों की जो लर्निंग होगी वो विजुअल हो जाएगी और बहुत ही ज्यादा कॉन्क्रीट हो जाएगी। तो आज की क्लास हम लोग यहीं पे खत्म करते हैं। Embibe Achieve Defence exam से आप लोग जरूर जुड़ जाइए। अगर आपका कोई भी डाउट है Science की वेटेज को लेके या फिर CAPF के एग्जाम पैटर्न को लेके, तो आप प्लीज उस डाउट को कमेंट बॉक्स में छोड़िए ताकि मैं आप लोगों के डाउट का रिप्लाई कर सकूं। यह क्लास मैं यहीं पे खत्म करता हूं। Bye bye, take care, all the best. जल्दी मुलाकात करूंगा आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। तब तक पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, keep imbibing because imbibing is better than learning.
Keep imbibing. We believe in you.